Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं अनीता चौहान। आप सबको मेरी नमस्ते। आज फ्रेंड्स हम बनाएंगे मेदु वड़ा। तो इसको बनाने के लिए जो सामान चाहिए होगा, ये हमने दो हरी मिर्च लिए हैं, दस कड़ी पत्ते लिए हैं, आधा चम्मच नमक लिया है, एक चुटकी हींग ली है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक लिया है। और ये हमने दाल चार घंटे पहले भिगो के रख दी थी, उड़द की दाल ढाई सौ ग्राम दाल ली है। तो अब मैं इसको मिक्सी में पीसूंगी। पहले हम इसको ग्राइंड करेंगे मिक्सी में। ये दाल देखो ऐसे फूल के मोटी हो जाती है जब भीग जाती है। ये देखिए हमने ऐसी दाल पीसी है ये। और हम और दाल पीसेंगे भी, जो थोड़ी बची है उसको भी हम पीस लेंगे और इस बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने मिक्सी में उड़द की दाल सारी पीस ली है। अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे, कड़ी पत्ता डालेंगे, नमक डालेंगे, ये अदरक डालेंगे जो मैंने बारीक कर लिया था, और ये हींग डालेंगे। अब मैं इस मिक्सचर को सारे को मिक्स करूंगी। और ये जो हमने बैटर बनाया है ये ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए। ज़्यादा पतला होएगा तो तेल ज़्यादा पिएगा और ज़्यादा टाइट होएगा तो वड़े भी टाइट बनेंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। अब थोड़ा सा मैं इसमें पानी मिक्स करूँगी और इसको दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखूँगी। अब इसको हम दस मिनट के लिए रखेंगे रेस्ट के लिए। दस मिनट हो गए हैं। अब हम देखते हैं। ये देखिए हमारा बैटर कैसे फूल गया है। अब हम इसके वड़े बनाएंगे। पहले तेल गरम करेंगे कढ़ाई में। ये देखिए तेल गरम हो गया है। अब हम एक कटोरी में पानी लेंगे और वड़े बनाएंगे। ऐसे करेंगे इसमें छेद करेंगे और इसमें छोड़ देंगे। देखिए हमने बना के इसमें डाल दिए हैं। अब हम इनको उल्टा पलटी करेंगे। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं अब ये, और अच्छी तरह से बन गए हैं। अब हम इनको निकालेंगे प्लेट में। और अब हम इसमें और बनाएंगे और डालेंगे इसमें। अब अब हम इनको भी निकालेंगे, ये भी हो गए हैं। अब और बनाएंगे। ये देखिए हमने सारे वड़े बना लिए हैं। अब अब हम फ्लेम बंद करेंगे और इनको निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बड़े बहुत ही बढ़िया टेस्टी बने हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं और क्रंची बने हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, Subscribe करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। ओके बाय, मिलते हैं आगे एक नई वीडियो के साथ।